गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम टू सीयर इंटरनेशनल स्कूल ओनलाई स्टूडी सिस्टम, क्लास फर्स्ट सब्जेक्ट, इंग्लिज टोपिक, हॉलिडे हॉमवग, बेटा हॉलिडे हॉमवग क्या होता है, छुट्टियों का काम, बेटा ये बताओ, ये कौन स सीजन चल रहा है, समर सीजन, समर सीजन में आपकी क्या होती है, समर बेकेशन, ये आपकी गर्मी की छुट्टियों का काम है, जो अब मैं आपको समझाएंगी, कि आपको ये कैसे करना है, ये है काम आपको फिर नोट बुक में करना है, ओके, आओ, अब हम अपना वर्क समझ बेटा आपका यह वर्क आपके असाइमेंट पर निर्धा लिते हैं या यह वही वर्क द्याजार है जो आपने असाइमेंट में सीखा था ओके देखेंगे कुछ नमबर वन राइट दा नेम ओपड़े देर्ध देज ओतर दीनों के नेम लिखो पिर्टेस नेम कोन से होते हैं संडे मन्डे टूस्डे वैनस दे थर दे फ्राइडे आं सेटर डे यह सबी क्या हैं दीनों के नेम ओकी सेकिंट कोस्चन यूज ओफ दिस बिटा इसका कुछ हम करते हैं पास की चीज़ के लिए और देट का हम यूज करते हैं दूर की चीज़ के लिए जैसे देट इचे बैट यह दूर है अब काईट का है पास है तो किसका यूज करेंगे दिसका अब पैन हमसे का है दूर है तो किसका यूज करेंगे देट का फिस पास में तो क किसका यूज़ करेंगे इसका ओके सब्सक्राइब देखेंगे पेज नमबर टू कोस्ट नमबर थी हाउ मैनी वोवल्स आर देर इन दा फूलोईंग वर्स बिटा जो वर्स दिये गए हैं इनके हमें क्या बताने वोवल्स ठीक है जैसे बैट में कितने लिखोगे वन एम ए एन जी ओ कौन कौन से वोवल ए और ओ कितने लिखोगे तू फादर ए और ए टू ठीक है बुक कितने है इसमें है तो एक मतलब है दो और लिखोगे कितने ए क्योंकि एक ही तो है वोवल ओ ओके पूसन नमबर फूर पूट एन आर्टिकल्ज ए और न बिटा हमें ए और न का यूज करना एम कहा करना है बिटा एन का यूज हमें वोवल के साथ करना है वोवल कितने होते हैं हमारे फाईव कौन कौन से ए ई आज़ ओ यू बाकी जो बच्चे हों consonant है जैसे अब umbrella है umbrella में किसका यूज़ करेंगे बताओ U का है vowel किसका यूज़ करेंगे N का बोल में B क्या है consonant तो किसका यूज़ करेंगे A का cup में C क्या है consonant किसका यूज़ करेंगे A का अब देखो एड में E क्या है वो वल किसका यूज़ करेंगे अब देखो राइट दा नेम उब दा फ्रूट्स फ्रूट्स होते है फ्रूट्स के नेम लिखो बेटा फ्रूट्स के नेम कौन फूट्स होते है जैसे ओरेंज, एकपल, मैंगो, बनार यह सब भी राइट करो गया आप अब देखो पेज नमबर फ्री राइट दा नेम उफ दा बर्स कौन से नमबर फ्रूट्स बेटा बर्स बर्स के होते है पक्षी जो उड़ते हैं जैसे स्पैरो, पीजन आउल, पिकोक है ना यह सब भी क्या है बर्स नेम बर्स ठीक है राइट दिफिकल्ट, दिफिकल्ट होते है कठिन कैठ है इन है कठिन बीटा इक कठिन सब दें क्या है इनको हमने प्रनेंसेशन के साथ बोलना है और भी स्पैलिंग इनको लन भी करना है और इधर के जो वर्ट्स दे रखे हैं यह वाले इधर हमने राइट करने एं next , देखो पेज नंबर फोर राइट वड्स मीनिंग्स बीटा जो वड्स दे रखे हैं क्या लिखने है इनकी अल्दा मैश्ण दे रखे हैं यह निखना है वर्ड मिनश्द और मिनिंश्द आर्थ अब देखो answer the following questions बेटा जो questions दे रखे इनके answer कर ले एबर मैं repeat करा रहे आपको Where is Sunita's frog? Sunita के frog का है? Sunita's frog is on a hangar Where was the brown house? Brown house का था? बताओ In the green house Where is the parrot? The parrot is in the cage Where was the white house? White house का था? बताओ in the brown house What was in the white house? White house What was in the white house? White house के अंदर क्या था? बताओ क्या था? There was a little pool Next देखो Page number 5 Question number 10 Pick the correct answer What was in the बिटा हमें correct जो सही है उस पर हमें निसान लगाना ठीक है? What was in the little green house? Little green house के अंदर क्या था? A little brown house या a little red house क्या होगा बिटा? A little brown house प्रितिक करेंगे What was in the little white house? छोटे white house के अंदर क्या था? A little pool या a little pond A little pool Very good Who plays with the toys? खिलोनों के साथ कौन खेलता बिटा? तिंकू या पिंकी? Very good तिंकू Who is in the cage? पिंजरे में कौन है? पैर्ट या पिको कौन है बिटा? बोलो पैर्ट अब कोसे नमबर 11 देखेंगे Right, yes or No The पिको की इन दा केज क्या आएगा बिटा? No The pool was very small Yes The table is in the room क्या आएगा? No The little white house had a pool क्या आएगा? Yes अब नेक्स देखो पैर्ट नमबर 6 Fill in the missing letters बिटा जो ये Missing letters है इनको हमें fill करना है हमें भरना है और जो spelling है वो complete करनी है देखो पिक्चर किसका ये? Coconut इसमें Coconut की spelling राइट करोगे ये क्या है? Leaf Leaf की spelling राइट करोगे ये क्या है? Tree Tree की spelling राइट करोगे इदा ये क्या है? Table Table की spelling complete करोगे ये क्या है? Hangar Hangar में किस की spelling करोगे? Hangar की अब देखो Put each or are in the blanks कुछ नमर 13 बेटा इज का यूज हम कहा करते हैं he she it and singular noun यानि कि एक के साथ एक के साथ हम इज का यूज करेंगे और we you they and plural noun यानि कि एक से जादा के साथ हम किस का यूज करेंगे आर का और this और that के साथ हम किस का यूज करेंगे इज का ठीक है और दीज और दोज के साथ हम किसका यूज करेंगे आर का नेक्स देखो यूज ओफ हैज है बिटा ही, शी, इट, एन एनी सिंगुलर नाउन कि उसके साथ किसका यूज करेंगे जैसे किसी का नेम आगा स्पोज करो यह या इश्यू यहां पर क्या आएगा यहां किसका यूज करते हैं हैज का और इसी तरह देखो आई, वी, यू, दे एन, प्लूरल नाउन या कि एक से ज़्यादा वी हम सब आई में अकेला हूँ लेकिन इसके साथ हम हमेश्या प्लूरल में एकाउंट करते हैं अब देखो मेश्या प्लूरल नाउन इन सब को क्या करने हैं मेश्या देखो अब देखो पेज नमबर एट write the name of the flowers बीटा फूलों के नेम लिखने हैं ठीक है फूलों के नेम आपको आते हैं जैसे रंगों के नेम लिखो रंगों के नेम आपको आते हैं ठीक है जैसे रेड यह कौन सा कलर है रेड कलर है यह कौन सा है ग्रीन है यह कौन सा है येलो और यह ब्राउन इस तरह आपको कलर से नेम करने हैं ठीक केट्स वर नाइस ते कुछ अबस्क्राइ्ट घुट अच्बियोग अग्टियोग शबस्टेड मेश्पट अबस्ति अबंद एकुट अजबस्ति अपक टुट चाली बेले उटन एक टूली के थे दितूली को अन्यूट। चाली।